Hi guys, what's up? Welcome back to today's video. This is Sonia and you are watching Sovik's vlog. तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Australia में Child care subsidy के बारे में। Australia में देखिए जो child care system है, जो child care की फैसिलिटी है, उसके बारे में ऑलरेडी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई है जिसमें मैंने सारी चीज़ें एक्सप्लेन की हैं कि कितने टाइप के Child care होते हैं, you know different type के जो Child care होते हैं और उनके लिए आपके बच्चे की मिनिमम एज क्या होनी चाहिए, क्या उनका फ़ीस स्ट्रक्चर होता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, क्या उनके लिए डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होते हैं और आपको Child care ढूंढना कैसे है। तो इन सारी बातों के बारे में डिटेल में ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई है, उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर आप अपने बच्चे के लिए Australia में Child care ढूंढ रहे हैं और आप इंफॉर्मेशन गैदर कर रहे हैं तो वो वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी, उस वीडियो को आप ज़रूर देखिएगा। तो आज की जो देखिए वीडियो है वो स्पेसिफिकली है Child care subsidy के बारे में, यानी कि जो Child care की फ़ी होती है उस फ़ी पर कुछ कंसेशन यहाँ की गवर्नमेंट देती है। तो वो कंसेशन गवर्नमेंट कितना देती है और उस कंसेशन के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, तो इन सारी बातों के बारे में हम आज की वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं देखिए कि Child care subsidy जो है उसके लिए आ, क्या बेसिक रिक्वायरमेंट होती है। तो देखिए सबसे फर्स्ट चीज़ तो यह है कि आपका जो बच्चा है उसकी एज अगर तेरह साल से कम है या थर्टीन ईयर्स है, यानी कि अप टू थर्टीन ईयर्स तक के बच्चों के लिए Child care की फैसिलिटी अवेलेबल है। मिनिमम की कोई एज नहीं है। कुछ Child care हैं जो कि सिक्स मंथ्स के बच्चों को एनरोल करते हैं और कुछ Child care ऐसे भी हैं जो सिक्स वीक के बाद के बच्चों को एनरोल कर लेते हैं, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम जो एज है वो जनरल केस में है थर्टीन ईयर्स। कुछ स्पेशल केसेस होते हैं जैसे कि अगर you know बच्चा आ, कोई डिसेबिलिटी वाला केस है या कुछ और स्पेशल रिक्वायरमेंट वाला केस है तो उस केस में गवर्नमेंट अप टू 18 इयर्स तक के बच्चों के लिए भी Child care की जो सब्सिडी है उसको अलाउ करती है। सेकंड कंडीशन ये है कि जब आप के बच्चे को आप Child care में एनरोल करते हैं तो उस सब्सिडी के लिए एलिजिबल होने के लिए बच्चे का पूरा इम्यूनाइजेशन प्रॉपर होना चाहिए और उसकी पूरी डिटेल होनी चाहिए। थर्ड कंडीशन ये आती है कि Child care subsidy केवल government authorised child care centres पर अगर आपका बच्चा है तभी आप सब्सिडी के लिए एलिजिबल होंगे। नाउ जो नेक्स्ट रिक्वायरमेंट है Child care subsidy के एलिजिबिलिटी के लिए, देखिए उसमें यह है कि Child care की सब्सिडी डिपेंड करती है कि आपकी इनकम कितनी है, ओके। और ये जो इनकम है ये इंडिविजुअल की इनकम नहीं होती है, this is called a family income. Family income मतलब ये कि अगर आप हस्बैंड वाइफ हैं तो कंबाइंड आपका जो पैकेज है, आपकी जो सैलरी है वो कितनी है, इस पर डिपेंड करेगा कि आपको गवर्नमेंट से कितनी सब्सिडी मिलेगी। एंड अगर आपके एक से ज़्यादा बच्चे हैं तो भी आप सब्सिडी के लिए एलिजिबल होते हैं। अगर आपके वन टू थ्री जितने भी बच्चे हैं ना, आपको पर चाइल्ड जो है सब्सिडी मिलती है। हाँ, उसका जो परसेंटेज है वो डिफर होता है, तो उसके बारे में भी डिटेल में हम लोग अभी बात करेंगे। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपकी जो फैमिली इनकम है वो कितनी होनी चाहिए और कितनी इनकम पर आपको कितना परसेंट जो है सब्सिडी मिलती है।
Australia में जो मैक्सिमम सब्सिडी है that is up to 95 percent, उससे ज़्यादा की सब्सिडी आपको नहीं मिलती है। फर्स्ट थिंग तो ये हो गई। अब बात करते हैं कि पैकेज यानी कि फैमिली इनकम कितनी होनी चाहिए। तो देखिए, अगर आपकी जो फैमिली इनकम है वो up to 72,466 Australian dollar है तो उस केस में आप एलिजिबल होते हैं 85 परसेंट सब्सिडी के लिए। ये था पहला स्लॉट इनकम का। और अगर आपकी इनकम 72,466 से लेकर के one hundred seventy seven thousand four hundred sixty six तक है, यानी कि इन दोनों के बीच में है, तो उस केस में जो आपकी सब्सिडी है वो 85 परसेंट से कम होती जाएगी। और वो किस तरह से कम होती है, उसकी कैलकुलेशन ऐसे होती है कि पर 3000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर आपकी जो सब्सिडी है वो वन परसेंट डाउन हो जाएगी। ये जो इनकम के फिगर है ना, ये <laughs> बड़े अजीब तरह से है फिगर, सीधा सीधा फिगर नहीं है कि 170, 180, you know thousand, पर यस यही उनका कैलकुलेशन है। तो जो इनका थर्ड इनकम का स्लॉट है वो स्टार्ट होता है, देखिए अगर आपकी जो इनकम है वो one seventy seven thousand four hundred sixty six से ऊपर है and below two fifty six thousand seven hundred fifty six, अगर इसके बीच में इनकम आती है तो जो आपकी सब्सिडी है वो अप टू फिफ्टी परसेंट तक चली जाएगी, राइट। एंड जो नेक्स्ट स्लॉट है वो है अगर आपकी जो इनकम है वो two hundred fifty six thousand seven fifty six Australian dollar से ऊपर है and below three forty six thousand seven hundred fifty six है, तो उस केस में भी सेम वही होगा, जो सब्सिडी है वो 50 परसेंट से लेकर के 20 परसेंट तक जाएगी एंड एवरी 3000 पर, 3000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर आपकी जो है वो वन परसेंट सब्सिडी कम होती जाएगी। तो नेक्स्ट स्लॉट जो है वो है आपका, अगर आपकी जो इनकम है वो three hundred forty six thousand seven hundred fifty six Australian dollar से ऊपर है and three fifty six thousand seven hundred fifty six Australian dollar से कम है, तो उस केस में जो आपकी मैक्सिमम सब्सिडी जो आपको मिलेगी that is up to twenty percent. And अगर आपकी इनकम three hundred fifty six thousand seven hundred fifty six से ऊपर है तो उस केस में आप किसी भी सब्सिडी के लिए एलिजिबल नहीं होते हैं। तो ये ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट का एक क्राइटेरिया है आपकी फैमिली इनकम का, तो इसी के अकॉर्डिंग जो है ये आपकी सब्सिडी को डिसाइड करते हैं। इनकम के जो फिगर हैं वो थोड़े से <laughs> कॉम्प्लिकेटेड टाइप के हैं, आ, पर ये जैसा कि मैंने आपको बताया, देखिए अगर आपके एक से ज़्यादा बच्चे हैं उस केस में भी आप सब्सिडी के लिए एलिजिबल होते हैं। सपोज आपके आ, दो बच्चे हैं जिनकी एज जो है वो अप टू फाइव ईयर या फाइव ईयर से कम की है, तो उस केस में क्या होगा, देखिए जो पहला आपका बच्चा है यानी कि जो आपका बड़ा बच्चा है उस केस में तो जो आपको सब्सिडी मिलेगी वो स्टैंडर्ड रेट के अकॉर्डिंग मिलेगी, जो मैंने आपको फैमिली इनकम का स्लॉट बताया उसके अकॉर्डिंग आपको मिलेगी। लेकिन जो आपका सेकेंड चाइल्ड है उस सेकेंड चाइल्ड पर आप एलिजिबल होते हैं हायर subsidy के लिए। तो मैं आपको ये थोड़ा सा कैलकुलेशन बताती हूँ कि किस तरह से होती है। तो जैसे कि सपोज कर लीजिए कि आपकी फैमिली इनकम जो है वो टू हंड्रेड के है, यानी कि two hundred thousand Australian dollar है आप लोगों की फैमिली इनकम और आपके दो बच्चे हैं। तो उस केस में और जो मान लीजिए उनकी एज एक की फोर ईयर है और एक की टू ईयर है, तो उस केस में जो आपका फर्स्ट बेबी है, यानी कि जो बड़ा बच्चा है जिसकी एज फोर ईयर है, उसकी जो आपको subsidy मिलेगी, उसकी subsidy मिलेगी आपको अप टू फिफ्टी परसेंट, राइट। और जो आपका सेकेंड बेबी है, जो आपका छोटा बेबी है, उस बेबी के लिए आप एलिजिबल होते हैं हायर subsidy के लिए, यानी कि आपको उसकी subsidy मिलेगी थर्टी परसेंट और एक्स्ट्रा, यानी कि फिफ्टी परसेंट मिली आपके फर्स्ट बेबी को और आपके सेकेंड बेबी को मिलेगी फिफ्टी प्लस थर्टी यानी कि एटी परसेंट subsidy. तो वो एलिजिबल होगा आपकी एटी परसेंट subsidy के लिए। एक चीज़ और है, मैंने आपको इनिशियल में भी बताया था कि जो मैक्सिमम subsidy यहाँ की गवर्नमेंट देती है वो देती है अप टू नाइन्टी फाइव परसेंट। एक एग्जाम्पल देखिए मैं आपको समझाती हूँ। तो मान लीजिए जैसे कि अगेन आपके दो बच्चे हैं और आपकी जो इनकम है उस इनकम के अकॉर्डिंग आपका जो पहला बेबी है, जो आपका बड़ा बेबी है, उसको एज पर स्टैंडर्ड रेट जो subsidy मिलती है that is seventy percent, okay. तो इस केस में ऐसा नहीं होगा कि जो आपका छोटा बच्चा है जो हायर subsidy के लिए एलिजिबल है उसको सेवेंटी प्लस थर्टी यानी कि हंड्रेड परसेंट subsidy मिलेगी, नहीं। उस केस में आपके जो सेकंड बेबी को subsidy मिलेगी वो सिर्फ नाइन्टी फाइव परसेंट ही मिलेगी, राइट। इसीलिए मैंने बताया था कि इनका जो मैक्सिमम subsidy का स्लॉट है that is जो कैप है वो है नाइन्टी फाइव परसेंट, यानी कि फर्स्ट बेबी के लिए आपको subsidy मिली सेवेंटी परसेंट और सेकंड बेबी के लिए आपको subsidy मिली नाइन्टी फाइव परसेंट, ना कि हंड्रेड परसेंट। तो ये यहाँ की गवर्नमेंट का you know एक स्केल है जिसके अकॉर्डिंग वो पेरेंट्स को जो है बच्चों के लिए subsidy देती है। Child care centre में जब you know आप अपने बच्चे को एनरोल करते हैं तो ऑब्वियस कुछ बेसिक डॉक्यूमेंटेशन तो आपको सबमिट करने ही पड़ते हैं। बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट देना पड़ता है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है जो होती है C R N number. C R N number is customer reference number. तो ये नंबर आपको Child care centres को देना होता है। अब ये सी आर एन नंबर हम लोगों को अप्लाई कैसे करना है, तो देखिए ये सी आर एन नंबर आप चाहें तो सेंटर लिंक के ऑफिस जा सकते हैं और वहाँ पे जाकर के अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप you know centre link के थ्रू माईगव की वेबसाइट से भी अप्लाई कर सकते हैं। दोनों ऑप्शन है, आप किसी भी तरह से अप्लाई कर सकते हैं, बट बेस्ट एक्चुअली होता है कि आप खुद you know office चले जाएं एंड then personally जाकर के सारे इन्फॉर्मेशन फिल कर लें, क्योंकि you know वो काम थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। तो it's better कि अगर आप लोग you know child care ढूंढ रहे हैं और सी आर नंबर अप्लाई कर रहे हैं तो आप लोग ऑफिस जाइए उनके, वो लोग हेल्पफुल होते हैं, बहुत ईजीली आपका सारा काम करवा देते हैं और क्विकली आपका काम हो जाता है। Child care centres को हमेशा आप लोगों को अपडेट करना होता है अपनी फैमिली इनकम के बारे में, यानी कि अगर आपकी you know मान लीजिए जॉब चेंज हो गई है, इनकम बढ़ गई है, या फिर समहाउ आपकी जॉब नहीं रही है, आपकी इनकम लो हो गई है, तो इन दोनों ही केसेस में it's your responsibility कि आप अपने चाइल्ड केयर को इन्फॉर्म करें एंड उसी के अकॉर्डिंगली फिर वो जो है आपकी subsidy डिसाइड करते हैं और जो है आपको पे करना पड़ता है। अब यहाँ जो पेमेंट का मेथड होता है ना चाइल्ड केयर में, वो देखिए child care to child care differ करता है। कुछ चाइल्ड केयर्स होते हैं जो वीकली पेमेंट लेते हैं, कुछ मंथली भी लेते हैं, कुछ फोर्टनाइटली भी लेते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आपका क्या कंफर्ट है और जिस चाइल्ड केयर में आप अपने बच्चे को इनरोल कर रहे हैं उनकी क्या पॉलिसी है, राइट। एंड एक और चीज़ होती है यहाँ पर, वो होती है फाइव परसेंट विथ होल्ड पेमेंट। वो एक्चुअली क्या होती है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि कई बार क्या होता है ना कि सैलरी जो है वो चेंज होती रहती है, फैमिली इनकम जो है वो बदलती रहती है, कभी ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है। इसीलिए जो चाइल्ड केयर सेंटर्स होते हैं वो फाइव परसेंट विद होल्ड पेमेंट जो है वो अपने पास में रखते हैं। बट ये होता है कि जब ईयर एंड होता है उस टाइम पर अगर आपने चाइल्ड केयर को ज़्यादा पे कर दिया है तो वो जो ज़्यादा मनी आपने उन्हें पे की है वो वापस से आपको इन रिटर्न हो जाती है। और चाइल्ड केयर को जो पे करने का सिस्टम है वो आप चाहें तो you know direct debit भी सेट कर सकते हैं कि वो मंथली या फोर्टनाइटली, वीकली जो भी आपने शेड्यूल डिसाइड किया है वो ऑटोमेटिकली डिडक्ट हो जाए, या फिर आप चाहें तो जब वो नोटिफाई करते हैं उस टाइम पर भी आप पे कर सकते हैं। तो it's totally up to you कि आप कैसे पे करना चाहते हैं। Child care subsidy के लिए एलिजिबल होने के लिए एक और मेन रिक्वायरमेंट होती है और वो रिक्वायरमेंट होती है रेजिडेंसी रिक्वायरमेंट। तो उस रेजिडेंसी रिक्वायरमेंट में क्या आता है एक्चुअली, एक तो ये होता है कि आप ऑस्ट्रेलियन सिटीजन होने चाहिए एंड सेकेंड चीज होती है कि आप पीआर होल्डर हो यानी कि परमानेंट रेजिडेंट हो, तब भी आप जो है एलिजिबल होंगे सब्सिडी के लिए। और जो थर्ड उनका रेजिडेंसी रिक्वायरमेंट है वो ये है कि अगर आप फ्रॉम न्यूजीलैंड यानी कि न्यूजीलैंड से हैं और जो आपका वीज़ा है वो है प्रोटेक्टेड कैटेगरी का वीज़ा है, प्रोटेक्टेड स्पेशल कैटेगरी का वीज़ा है फ्रॉम न्यूजीलैंड, तो उस केस में भी आप child care subsidy के लिए एलिजिबल होते हैं। So guys that's all for today's video. ये थी सारी इन्फॉर्मेशन child care subsidy के बारे में। तो अपनी इनकम को चेक कर लीजिए और अपने बेबी को चाइल्ड केयर सेंटर में एनरोल करने से पहले चेक कर लीजिएगा कि क्या वो चाइल्ड केयर सेंटर जो है गवर्नमेंट ऑथोराइज्ड है या नहीं है, क्योंकि तभी आप सब्सिडी के लिए एलिजिबल होंगे। अगर आपके child care subsidy को लेकर के और कोई डाउट्स हैं और कोई क्वेश्चंस हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। रिसेंटली ही मुझे आ, अभी एक कमेंट आया था जिसमें आ, हमारे एक व्यूअर ने मुझसे child care subsidy के बारे में ही पूछा था, तो I hope ये वीडियो जो है उनके लिए हेल्पफुल होगी। Child care subsidy के लिए ज़रूरी नहीं है कि आपका बच्चा Australia में ही बॉर्न हुआ हो। अगर आप पीआर होल्डर हैं, आपका फैमिली पीआर है, तो डेफिनेटली आपका बच्चा एलिजिबल है, आप एलिजिबल हैं और आपको सब्सिडी मिल जाएगी। जल्दी ही मिलेंगे आपसे फिर से एक नई वीडियो के साथ। तब तक बाय बाय, टेक केयर।